केंद्र सरकार ने जैसे ही भारत की प्राचीन चिकिस्ता को मजबूत बनाने के लिए आयरवेज चिकिस्तकों को आपरेशन की मंजूरी दिया इलोपैत के बाजार में भगदर मच गई इतना ही नहीं आयमे ने तो बाकाइदा 11 दिसंबर को कोरोना मरीजों को छोड़ कर अनिस्वास सेवाओं पर हर्ताल का एलान कर दिया लेकिन पियम मोदी के संसदी चित्र बनारस में इलोपैत को बड़ा जटका लग गया है प्रसिद आयरुवेदिक संस्थान बीके आरोग्यम एंड रिसर्च प्राइबेट लिम्टेट के आहवान पर आयरुवेद की राजधानी कासी में आयरुवेद के चिकित्सक एक जुट होने लगे हैं बेके आरोग्यम एंड रिशर्च प्राइबिट लिम्टेट की तरफ से ये एलान कर दिया गया है कि 11 दिसंबर को फ्री हेल्थ काइंप लगाया जाएगा जिसमें रोगियों को मुफ्त चिकित्स के परामर्स भी दे जाएगी बेके आरोग्यम एंड प्राइबिट लिम्टेट के दरजुनों अन्ववेची किसकों के साथ ही आयरुवेट की कई अन्य चिकिसक भी 11 दिसंबर को वाराणसी के सिगराय सिद्केंदर पर मुफ्त में परामर्स देंगे ताकि इलोपेट के भारत भी रोधी सडियंत्र को यानि भारत बंद को रोका जा सके या असफल किया जा सके दोस्तों इलोपेट किसकों द्वारा आयरुवेट को लेकर किया जा रहाया बंद मात्र एक बंद नहीं है बलकि एक बड़ी साजीस है यह साजिस इस बात के लिए की जा रही है कि देश का पैसा देश में न रह सके और अंतरराश्टी दवा कमपनियों को लाव पहुचाया जाता रहे पर इस सड्ययंत्र को रोकने के लिए हमें एक जुट होना होगा भारत की प्राचेंचे किसा पधत को फिर से घर घर ले जाना ही होगा एक बात जो ध्यान देने वाली है वो यह कि आखिर एलोपैद को हर रोज इलाज की अनवति मिली तो आईरुवेद की तरफ से क्या कफी विरोध हुआ नहीं न फिर आखिर एलोपैद को ताकत मिलने पर ऐसी साजी स्क्यों की जा रही है यह साजी सिर्फ इसलिए कि आईरुवेदिक इलाज परंपरा मजबूत होगी तो लाखों विदेशी दवा कमपनियों का बोरिया बिस्तर बस जाएगा आईरुवेद मजबूत हुआ तो देश की करोजनता को सही इलाज मिलने लगेगा लेकिन इलोपयत ऐसा नहीं चाहता वह भारत को रोगी बनाना और यहां के पैसे कमाना चाहता है आईए इस सडियंत्र के खिलाफ एक होकर भारत को मजबूत करें देश को फिर से सम्रिद बनाएं आईरुवेद को घर घर तक पहुँचाएं बेखे आरोग्यम पिछले 40 साल से भारत को मजबूत कर रहा है आईरुवेद को घर घर पहुचाने पर काम कर रहा है आईए हम एक साथ होकर देश को ताकत दें और एलोपयत के सडियंत्र को फेल करें फ्री हिल्थ कैप में हिस्सा लेकर आईरुवेद और बेखे आरोग्यम एंड रिशेज प्राविट लिम्टेड की मुहिम को सफल बनाएं धन्यवाद